नमस्कार, मेरा नाम है कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं अमर उजाला। madhya pradesh में इन दिनों अतिक्रमण हटाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, बड़े-बड़े बयानबाजियां, ये सब कुछ आपने सुना होगा। लेकिन वो अतिक्रमण कौन से हैं जिनको लेकर अभी भी बयानबाजियां चल रही है, जिनको लेकर सियासत गरमाई हुई है और कांग्रेस और BJP आमने सामने हो गई है। वैसे जैसे ही मैंने ये शब्द कहे होंगे कांग्रेस और BJP, आप समझ ही गए होंगे कि मामला कहां आकर अटका होगा। दरअसल बात है एक मजार की। अब ये मामला है रीवा का। इसके पहले भी ऐसा ही एक मामला सामने आया था इंदौर से, जहां पर एक दरगाह को शिफ्ट किया गया था। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें उसने ये कहा है कि अगर कोई भी अतिक्रमण सरकारी जमीन पर है, गलत जगह है और वो धार्मिक अतिक्रमण है, तो उसे जमींदोज भी किया जा सकता है, उसे शिफ्ट भी किया जा सकता है, इस पर रोक नहीं है। ऐसे में जबकि BUlldozer को लेकर ये एक बड़ी खबर सामने आई, इस खबर के सामने आने के दो दिन बाद ही रीवा के विधायक एक ट्वीट करते हैं। रीवा के विधायक के इस ट्वीट से madhya pradesh की सियासत गर्मा गई है, क्योंकि जैसे ही BJP विधायक ने ट्वीट किया वैसे ही कांग्रेस की तरफ से भी पलटवार आया और ये मामला हिंदू और मुस्लिम का हो गया। पूरा मामला क्या है और कैसे इसने सियासी रूप ले लिया, इस पर बात करेंगे। नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत है उदित। उदित, ये जो पूरा मामला चल रहा है, रीवा विधायक के एक ट्वीट से जो मामला शुरू हुआ है, मैं चाहती हूँ कि आप एक बार हमारे दर्शकों को बताएं।
जी नमस्कार। देखिए, रीवा के त्योंथर से विधायक हैं सिद्धार्थ तिवारी। उन्होंने एक दो दिन हालिया में एक जो है उन्होंने ट्वीट किया कि एक मज़ार है अमहिया क्षेत्र में, अमहिया क्षेत्र में उसका नाम है कि अमहिया क्षेत्र में एक जो है मज़ार है, सड़क पर बनी हुई है। उसके कारण जो है ये जो है इलाका जो है सबसे व्यस्ततम सड़क होके इलाके से गुजरती है और उस पे उसके कारण जो है रोज हमें जो है जाम में फंसना पड़ता है, इसलिए इस अतिक्रमण को हटाया जाए। अब जो ये सिद्धार्थ तिवारी जो विधायक हैं, ये इसी अमहिया क्षेत्र में पैदा हुए हैं और इनके इनके जो पिताजी थे वो भी इसी क्षेत्र में पैदा हुए थे। तो उनका ऐसा कहना है कि जब मैं छोटा था तो ये मज़ार जो थी तीन बाई तीन की एक मज़ार थी, जिसपे एक चादर पड़ी रहती थी और सब लोग आने जा अपना गुजरते थे, तो वहाँ उस समय ट्रैफिक जाम या इस तरह की कोई आ, समस्या नहीं होती थी। लेकिन धीरे धीरे जो मज़ार जो है अब ये बन गई है बिल्डिंग, और बिल्डिंग बनने से अब होने लगी उनको ट्रैफिक जाम की समस्याएं और इस तरह की समस्याएं होने लगी। तो उन्होंने ट्वीट उन्होंने एक के बाद एक दो ट्वीट किए और उन्होंने जो है मांग कर डाली कि इसको जो है मज़ार को या तो इसका अतिक्रमण जो है वो हटाया जाए।
हटाया जाए यहाँ से।
उन्होंने मज़ार को हटाने के लिए नहीं बोला, लेकिन उन्होंने ये कहा कि इसका अतिक्रमण हटाया जाए। अब मज़ार अगर हटेगी तो वो उनका कहने का मतलब भाई जैसे या तो पहले तीन बाई तीन की थी वैसी ही हो जाए, तो इस पे जो है फिर कलेक्टर कलेक्टर का भी बयान आया और एक रीवा से ही कांग्रेस के एक विधायक हैं किसी सीट से, तो उनका भी बयान उनका भी बनाया बयान आया, अभय मिश्रा, हाँ अभय मिश्रा का बयान आया कि आ, ये मजार मेरी पैंतीस साल से इसमें आस्था है, मैं इस बयान इस मजार को जो है मैं नहीं हटने दूंगा।
अभय मिश्रा की बात करें,
तो यहाँ से जो मामला जो है ये थोड़ा हाँ सियासी रूप ले चुका है।
सियासी रूप ले चुका है अब ये।
अब इस मजार का भविष्य में क्या हुआ, कलेक्टर ने कहा है कि हम
कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता उदित की दो दिन पहले ही एक सुप्रीम कोर्ट का जो है नोटिफिकेशन आता है और सरकारों को ये बोला जाता है, क्योंकि मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि जो BUlldozer एक्शन लगातार हो रहे थे, अगर हम मोहन यादव की सरकार की बात करें, योगी सरकार की बात करें, उत्तराखंड की बात करें, लगातार जहां जहां भी BJP की सरकारें हैं वहां BUlldozer एक्शन हो रहे थे। तो खास करके राजस्थान, उत्तराखंड और madhya pradesh की सरकारों को सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि आप BUlldozer एक्शन ऐसे ही नहीं कर सकते किसी आरोपी के घर पर। उसके बाद दो दिन कुछ समय पहले ही सुप्रीम कोर्ट का एक और नया जो है वो फरमान सामने आया था, या कह सकते हैं आदेश सामने आया था, जिसमें उन्होंने सरकारों को यह आजादी दी थी कि अगर कोई धार्मिक जो अतिक्रमण है उसे आप जमींदोज भी कर सकते हैं, हटवा भी सकते हैं, शिफ्ट भी करा सकते हैं। इस इस आदेश के आने के दो दिन बाद ही ये जो है मामला ये तूल पकड़ने लगा और रीवा के जो विधायक हैं उनका ये बयान सामने आया। उदित, मेरा सवाल ये है कि इन दोनों की जो जो टाइमिंग है, कहीं ना कहीं इस पर सवाल उठता है कि वो, क्योंकि उन्होंने कहा भी कि नवरात्र के शुभ शुभ अवसर पर इस अतिक्रमण को हटा देना चाहिए, दो दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने भी इसकी इजाजत दी, तो उनके दिमाग में पहले से ही था कि इसको हटवाना है,
हम्म हटा दे। हाँ, लेकिन देखिए मतलब मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरा मानना ये है कि अतिक्रमण अतिक्रमण है उसको कभी भी हटा देना चाहिए। नवरात्र हो या गणेश चतुर्थी हो या दिवाली हो, होली हो, इसका इंतजार, हाँ उसका इंतजार नहीं करना चाहिए।
उससे कोई।
आप अतिक्रमण है जिससे लोगों को आने जाने में समस्या हो रही है तो आ, अरे हम लोग मतलब हम लोग अगर कहीं रास्ते पे जा रहे हो और एक पत्थर पड़ा हो तो उसको कि यार कोई गिर ना जाए तो उसको हटा के साइड में कर देते हैं कि यार कोई गिर ना जाए। तो ये मजार जो है वो, और उसका मैंने उसका मैंने फोटो भी देखा है तो वो काफ़ी बड़ी है और जिस तरह से आ, उसमें पूरा गेट लगा हुआ है, बाउंड्री भी हो, बाउंड्री भी है पूरी, तो उसमें जिस तरह से वो दिख रही है तो काफ़ी एक ठीक जिस तरह, और विधायक ने भी कहा है कि वो मजार जो थी वो तीन बाई तीन की अब जो है वो बिल्डिंग हो गई है, एक बड़ी बिल्डिंग हो गई है, तो अब इसको शिफ्ट किया जाए या हटाया जाए या जो भी अतिक्रमण जो उन्होंने कहा है। तो अब इसमें देखना होगा, कलेक्टर ने इसमें जो आ, कहा है कि हम तहसीलदार को वहां भेजेंगे और उसका निरीक्षण करवाएंगे, उसके बाद जो भी ठीक लगेगा वो की, वो किया जाएगा।
लेकिन ये तो कलेक्टर ने कहा है, अगर हम मुस्लिम वर्ग का इस मामले में राय जानना, क्योंकि कांग्रेस की राय तो आपने बताई कि अभय मिश्रा ने कहा है कि वो किसी भी कीमत पर इसको वहां से नहीं हटने देंगे।
हाँ।
अगर हम बात करते हैं मुस्लिम समुदाय की, मुस्लिम समुदाय का क्या स्टैंड है?
देखिए, मुस्लिम समुदाय एक वसीम राजा हैं, कार्यवाहक अध्यक्ष हैं मुस्लिम लीग के, तो उनका कहना यह यह है कि विधायक विधायक सिद्धार्थ तिवारी जो है वो रीवा का माहौल ख़राब करना चाह रहे हैं। ये रीवा जो है गंगा जमुनी तहजीब बहुत लंबे समय से रहा है और आज भी यही परंपरा यहाँ चली आ रही है। केवल ये माहौल ख़राब करने की कोशिश है और इसको मजा, जो मजार है या जो अतिक्रमण है उसको हम नहीं हटने देंगे, उनका इस, स्टैंड जो है वो ये है, ठीक है।
लेकिन अग, फिर अगर हम एक बार फिर से हम सिद्धार्थ की जो विधायक हैं सिद्धार्थ, उनकी अगर हम ट्वीट की बात करते हैं, उन्होंने दो ट्वीट किए जैसे कि आपने जिक्र किया। पहले ट्वीट में उन्होंने कहा कि नवरात्रि के शुभ अवसर पर जो है ये मजार को हटाया जाना चाहिए जो कि अतिक्रमण है। दूसरे ट्वीट में उन्होंने ये लिखा कि जब वो छोटे थे वो यहाँ से गुजरा करते थे, ये छोटी हुआ करती थी, अब ये बड़ी हो गई है तो इसको इसके पुनः, सवाल ये है कि क्या इसे शिफ्ट किया जा सकता है, क्या इसे तोड़ा जा सकता है, और ये समय क्या वाकई में ये समय ठीक था ये सब कहने के लिए या लिखने के लिए?
हाँ।
अगर उन्होंने कलेक्टर से इस चीज के लिए आवेदन किया ही था तो इस ट्वीट की जरूरत क्या थी?
देखिए ट्वीट नेताओं ने, अगर नेता जो है वो अपना कुछ ना कुछ उनके अगर वो कुछ बयान देते हैं या कुछ इस तरह का उनका कोई कार्यक्रम है, उनके उनके उसमें कुछ ना कुछ तो चल रहा होता है, ठीक है। और अगर अगर इस पे हम सवाल कई इसके मायने तलाशें तो कि ठीक है ये राजनीति भी हो सकती है और चर्चा में आने के लिए भी हो सकता है, लेकिन अगर हम देखें तो हो सकता है कि उन्हें इस बात की भी चिंता हो कि यार लोग जो है जो ट्रैफिक में फंस रहे हैं वो ना फंसें, अपने घर पहुंच जाएं। वो भी खुद उसी क्षेत्र में रहते हैं, अमहिया क्षेत्र जो है उसी में रहते हैं, तो उनको हो सकता है कि उनको उनका आने जाने में भी ये दिक्कत होती है। मैं आपको उनका ट्वीट पढ़ के सुनाता हूँ जो उन्होंने जो है अपना ट्वीट में लिखा है। आ, <clears throat> तो भाजपा विधायक सिद्धार्थ ने लिखा है कि आते जाते मुझे लगा कि यह अतिक्रमण है, इसकी वजह से लोगों को आने जाने में असुविधा हो रही है। मैं इसी अमहिया क्षेत्र में पैदा हुआ हूँ, मेरे पिताजी का जन्म भी यहीं हुआ, सात आठ दशकों दशकों से हमारा घर यहीं है, है ना। यहाँ मोड़, यहाँ जो हम पहले छोटे थे तब यहाँ से गुजरते थे तो यहाँ ये तीन बाई तीन का चबूतरा हुआ करता था जिस पर चादर डली रहती थी, शायद कुछ लोगों की आस्था का प्रतीक भी रहा होगा, लेकिन अब जो है ये छोटा सा जो होता था वो बड़ी बिल्डिंग बन गई। तो उनका ये उनका ये पूरा सा ये ट्वीट है एक, और उसमें और इसमें जो कांग्रेस का एक, इसमें कांग्रेस के प्रदेश सचिव का है बयान का, उनका भी बयान आया है, एक है अब्दुल शहीद मिस्त्री, उन्होंने कहा है कि ये जमीन जो है वक्फ बोर्ड की है। तो अगर आ, हम
जब आपने वक्फ बोर्ड का नाम लिया तो एक सवाल मेरे जहन में और है उदित, कि वक्फ बोर्ड की जमीन को लेकर तो ये भी कहा जा रहा है कि जो उप मुख्यमंत्री है madhya pradesh के, उनका घर भी वक्फ बोर्ड की जमीन पर बना है, तो उनके घर को भी हटाना चाहिए फिर तो।
जी हाँ, ये तो खैर वक्फ बोर्ड की जमीन वाला विवाद ये बहुत लंबा बहुत लंबा विवाद है। अभी मैं एक कुछ ऐसा रील था या कुछ वीडियो था मैं देख रहा था, उसने कह दिया ये देसी पूरा वक्फ बोर्ड की जमीन है। <laughs> तो इसमें तो हम इसमें तो इसमें तो खैर हम हाँ हाँ हाँ
जब तक हम इस पे कागजों पे बात ना कर ले, जब तक हमारे पास पुख्ता सबूत ना होना नहीं कह सकते।
तब हाँ।
लेकिन ये वक्फ बोर्ड वाली जब बात आई तो मुझे ये भी याद आया कि ये जो रीवा वाला मसला है, इसमें विधायक के आ, शायद घर को लेकर भी ये कहा गया है कि क्यों ना विधायक के घर को ही जमींदोज किया जाए, क्योंकि वो भी जमीन पर है, वो भी अतिक्रमण है, शायद उसका भी वक्फ बोर्ड से क्या कोई कनेक्शन जोड़ा गया है।
हाँ ये हाँ। हाँ ये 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 जो ये जो कांग्रेस के प्रदेश सचिव हैं अब्दुल शहीद मिस्त्री, उन्होंने ही ऐसा कहा है कि जो डिप्टी सीएम का घर है वो वक्फ बोर्ड की ज़मीन पर है, उसको भी ध्वस्त किया जाए और इसकी शुरुआत, अतिक्रमण हटाने की शुरुआत जो है वो विधायक के घर से ही होनी चाहिए।
हाँ, तो ये जो है ये मामला यहाँ से पॉलिटिकल एंगल बनकर ये सामने आया। लेकिन जब हम बात करते हैं इस तरह के मंदिरों की, मस्जिदों की, क्योंकि सड़क पर जब कोई निर्माण होता है या सड़क बनती है तो मंदिर मस्जिद हटाए जाते हैं। मस्जिद तो खैर मैंने अभी तक नहीं देखी है हटते हुए, पर मैंने कई मंदिरों को शिफ्ट होते हुए देखा है और मैंने दरगाह भी शिफ्ट होते हुए देखी है। हमने अमर उजाला पर ही बताया था कि किस तरह से इंदौर में एक दरगाह को शिफ्ट किया गया जो सड़क के बिल्कुल बीचों बीच बनी थी, उसको वहां से हटाकर साइड में किया गया। तो अगर कोई चीज बाधा बन रही है और वो धार्मिक आस्था भी है उसमें लोगों की, तो उसे तोड़ने की बजाय, जमींदोज करने की बजाय क्यों ना उसे शिफ्ट कर दिया जाए, तो लोगों की भावनाएं भी नहीं आहत होंगी, वो चीज भी वहीं की वहीं बरकरार होगी।
हाँ।
और उसके बाद क्योंकि इंदौर में कोई माहौल भी खराब नहीं हुआ, ना मुस्लिम वर्ग को इससे आपत्ति हुई, ना हिंदू वर्ग को इससे कोई आपत्ति हुई।
देखिए वही बात है, कहीं जब आ, काम जो है शांति से चल जाए तो जब वो है कि अभी जिस तरह से BUlldozer एक्शन मान लीजिए हम प्रदेश में चल रहा है या यूपी या madhya pradesh हम कहीं भी बात करें तो BUlldozer एक्शन जो है हमें देखने को मिल जाता है। लेकिन जब हमारा काम जो है खुरपी या फावड़े से चल जाए तो BUlldozer का इस्तेमाल क्यों करें?
BUlldozer की जरूरत ही क्या है। बिल्कुल सही बात,
वह बात यह है कि जब अतिक्रमण हो रहा है, सड़क से निकलने में लोगों को परेशानी है, ये सभी को होगी, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो या कोई भी हो, तो वो परेशानी सभी को होगी। तो ये इसका सबसे बेहतर विकल्प यही है कि आप प्रशासन जो है उसको शांति से शिफ्ट करे, दूसरी जगह रखे और सबके लिए रास्ता चौड़ा हो जाएगा, सब लोग उसमें उससे हिंदू हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी निकलेंगे उससे। तो ये सुविधा जो है सभी के लिए होगी और उनका जो मुस्लिम समाज जो है उसका भी आस्था जो है आहत नहीं होगी कि भाई हमारा जो मजार थी वो आज भी है और हमेशा रहेगी, हमेशा रहेगी।
हमेशा रहेगी। बिल्कुल, तो ये इस तरह के मसलों पर ये एक जो है वो इसका एक हल हो सकता है,
हल हो सकता है बिल्कुल। ये ये बेहतर विकल्प है कि ना अगर आप उस पर BUlldozer चलाने जाएंगे या उसको तोड़ने जाएंगे तो हो सकता है कि थोड़ा सा मुस्लिम समाज के लोग हो जो उनमें नाराजगी हो वो।
लेकिन जब हम शिफ्टिंग की बात करते हैं उदित, तो मुस्लिम समुदाय का ये भी कहना होता है कि दरगाह को शिफ्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि मंदिर में मूर्ति तो ऊपर ही है, उसको आप मूर्ति को निकालते हैं फिर से आप स्थापित कर देते हैं कहीं पर ले जाकर सुरक्षित, लेकिन मजार को कैसे शिफ्ट करेंगे?
देखिए मजार का एक इसका जो एक प्रो, एक प्रोसेस होगा, कोई जो प्रशासन को इसका निकालना पड़ेगा कि आ, हमको म, आ, मजार जो है वो टूटनी नहीं चाहिए, जिसकी भी जो मजार वहाँ बनी हुई है वो टूटनी नहीं चाहिए, खंडित नहीं होनी चाहिए। तो उस
और इसका जो उदाहरण है इंदौर से लेना भी चाहिए क्योंकि वहां किया गया है और वहां मुस्लिम समुदाय ने ऑब्जेक्शन नहीं लिया है।
हाँ, वहाँ ऐसा और तो बस वही रास्ता जो है यहाँ भी निकल सकता है और इस इसी तरह से इस मजार को शिफ्ट किया जा सकता है। बिल्कुल शांति से बैठ के इसका जो है हल निकाला जा सकता है। किसी तरह के टकराव या वाद विवाद की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जिस तरह अब जिस तरह से होता क्या है ना, जब एक तरफ से क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, जब भाजपा विधायक ने बयान दिया तो जो मुस्लिम उसके का वसीम राजा जो मैंने आपको नाम बताया उनका बयान आया, फिर कांग्रेस के प्रदेश सचिव का बयान आया, कांग्रेस के विधायक का भी बयान आया कि मेरी 35 साल से आस्था है, मैं उसको हटने नहीं दूंगा।
हटने नहीं। वो सवाल यही था। बेसिकली देखा जाए तो कभी भी अगर हम बात करते हैं आमने सामने दो समुदायों के आने की, तो उनके आने की वजह और उनके दोनों के बीच में तकरार को बढ़ावा देने वाले पॉलिटिकल पार्टीज ही हैं या नेताओं के बयान ही हैं जो उनको ज्यादा आहत कर रही है।
जी।
एक कह रहा है कि शिफ्ट करो, दूसरा कह रहा है मैं होने नहीं दूंगा, और बस यहाँ से टकराव शुरू हो गए हैं। क्योंकि ऐसे मामले तो हमने उत्तराखंड में भी देखे हैं। अभी संजोली की एक मस्जिद को लेकर भी वहां पर एक बड़ा विवाद चल रहा है, जिसमें अब मुस्लिम वर्ग की तरफ से ये भी कहा गया है कि हम खुद ही जो अतिक्रमण है वो खत्म कर देंगे।
हाँ, हम खुद ही हटा। हम्म।
तो कहीं ना कहीं इस तरीके का ये जो बड़े मामले हैं ये ये पूरे देश में देखे जा रहे हैं। तो अगर आपसी सद्भावना से किया जाए तो इसमें क्या क्या हर्ज है?
इसमें नहीं, बिल, बिल्कुल ये तो चाहे वो विधायक अगर विधायक ने जिस इस समस्या की बात की है कि अतिक्रमण है, तो उनको वो विधायक हैं, पावरफुल हैं और अपने अपने क्षेत्र का पूरा देख रहे हैं, उनके हाँ दबदबा भी होगा या अपने अपने क्षेत्र की जिम्मेदारी है उनके पास।
दबदबा भी होगा उनके पास,
कई हज़ारों लोग, हज़ारों लाखों लोगों का वो जो प्रतिनिधि हैं, तो उन और उसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सभी वर्ग सभी वर्ग के और समाज के लोग हैं। तो उनको जो है आप कलेक्टर के साथ बैठक करनी चाहिए और जो अधिकारी हैं वो इस तरह की बयानबाजी से थोड़ा सा बचना चाहिए, जिससे कि वाद विवाद और टकराव की स्थिति हो, उनको एक बैठक बैठक करनी चाहिए। उसमें चाहे तो वो मुस्लिम पक्ष से भी लोग बुला बुला सकते हैं कि जो भी वहाँ के प्रतिनिधि हों कि भाई आइए हम हम इसको लेके बात करते हैं। एक जो बिल्कुल सीधा रास्ता है उसको उस पर हम उसका हल बातचीत से हल निकालने की कोशिश करते हैं। भाई वाद विवाद की स्थिति तब होती है जब बातचीत से हल ना निकले, तो इस तरह की एक बैठक बैठक करके वो मामला उनको निपटाना चाहिए जो है, और बयानबाजी से थोड़ा सा बचना चाहिए। मैं यही कहना चाहूँगा इसमें।
तो इसका जो हल निकालने के बारे में ज्यादा विचार करना चाहिए बजाय कि राजनीति करवाने के। बहुत बहुत धन्यवाद उदित हमारे साथ इस मुद्दे पर बात करने के लिए। तो चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो या कोई भी अवैध अतिक्रमण हो, उसे हटाने का कोई ऐसा रास्ता जरूर ढूंढ लेना चाहिए जिससे किसी की भावनाओं को आहत ना हो और नुकसान भी कम से कम हो। इस मामले में आप जो भी राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए और देखते रहिए अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।